Hello everyone, welcome back to Objective Chemistry YouTube channel. I hope आप सभी की पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी। CSIR NET की exam हो या GATE की exam हो, आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी होता है और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के लिए आपके लिए हम बना रहे हैं practice questions for CSIR NET and GATE का एक सीरीज, जिसमें हम एपिसोड नंबर 10 पर आ गए हैं। हम हर एपिसोड के अंदर 5 कॉन्सेप्ट्स डिफरेंट टॉपिक्स से लेते हैं और उसकी एक एक क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो आज के इस एपिसोड नंबर 10 के अंदर हम ये 5 टॉपिक्स ले रहे हैं जिनके एक एक प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चन ले रहे हैं। बायो इनऑर्गेनिक chemistry का एक क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, एक हम स्पेक्ट्रोस्कोपी का, एक quantum chemistry का, एक ग्रुप थ्योरी का और एक जनरल इनऑर्गेनिक chemistry का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और इन्हीं क्वेश्चंस को लेकर के हम डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स की प्रैक्टिस कर लेते हैं, जो कि बहुत जरूरी है। एक छोटे से 10-15 मिनट के एक वीडियो में हम 5 कॉन्सेप्ट्स जो कि इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स होते हैं, जो प्रीवियस ईयर्स में आए हुए होते हैं और रिपीटेटिव है, जो आते ही रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। और क्वेश्चन नंबर 1 आपके सामने ये रहा, द प्रोबेबिलिटी क्वांटम का एक क्वेश्चन सबसे पहले आ चुका है। The probability of finding the particle in a one dimensional box of length L in the region between L by 4 to 3L by 4 for quantum number n is equal to 1 is. Question clear है? क्वेश्चन ये आ गया आपके सामने। अब क्वेश्चन में आपको सबसे पहले तो ये समझ में आना चाहिए कि पूछ क्या रहा है। पूछ रहा है वो आपसे प्रोबेबिलिटी। क्या निकालना है आपको? प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन आपको दिया हुआ है ना, इलेक्ट्रॉन पार्टिकल दिया है। चलिए पार्टिकल, इलेक्ट्रॉन या पार्टिकल की प्रोबेबिलिटी गिवन रीजन के अंदर कितनी है वो आपको बताना है। रीजन क्या दिया हुआ है? रीजन आपको दिया हुआ है एल बाय फोर से थ्री एल बाय फोर का रीजन, और लेंथ कितनी है टोटल, जो बॉक्स आपको दिया हुआ है उसकी लेंथ एल है। ये सारी इंफॉर्मेशन उसने दी हुई है। और एक और इंफॉर्मेशन जरूरी है और वो है वन डी बॉक्स आपको दिया हुआ है। वन डी बॉक्स के अंदर प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करने के लिए हमको एक डेरिवेशन सॉल्व करना पड़ता है। एक ये तरीका है, है ना, प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करने का एक ये तरीका है कि हम डेरिवेशन निकालें। डेरिवेशन से ये, क्योंकि ऑप्शंस के अंदर आपको वन बाय टू भी दिया हुआ है, one by two plus one by pi दिया हुआ है, one by two minus one by pi और टू बाय थ्री भी दिया हुआ है, ये ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो सही तरीका तो यही है कि हम एक पूरा सा लंबा सा डेरिवेशन होता है प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करने का, वो सॉल्व करें और निकाल करके आए। दूसरा तरीका क्या है, मैं इस क्वेश्चन को आपको दूसरे तरीके से आपको सॉल्व करके बताऊंगा। वो है आ, हमको आ, जो प्रोबेबिलिटी है उसका एक ट्रिक है, है ना। वन डी बॉक्स में फर्स्ट एनर्जी लेवल की यदि हम बात करें तो अब मैं इसको सॉल्व करके बता रहा हूं आपको, है ना, किस तरह से इसको आप सॉल्व करोगे, बहुत ध्यान से समझ लो, आगे भी आपको ये काम में आ सकता है। इसकी लेंथ की मैं बात करूं तो बॉक्स की लेंथ एल है, जीरो से लगा करके एल तक मैंने मार्क कर लिया। जो मिडिल पॉइंट होता है, जो बीच वाला बिंदु है उसको हम आधा मानेंगे, मतलब ये एल बाय टू वाली वैल्यू है। इसका वन फोर्थ जो होता है उसको एल बाय फोर मान लेंगे यहां वाला। इधर हाफ पार्ट के बाद जो वन फोर्थ पार्ट आएगा यहां वाला, उसको मैं थ्री एल बाय फोर कहूंगा, थ्री एल बाय फोर वाला पार्ट है ये। तो हमने रीजन डिसाइड कर लिया है। अब उसने आपको रीजन कहां से कहां तक कहा हुआ है, एल बाय फोर से थ्री एल बाय फोर वाली वैल्यू, मतलब यहां से लगा करके यहां तक के बीच के अंदर पार्टिकल के प्रोबेबिलिटी को आपको बताना है। तो मैं आपको बताता हूं, देखना कैसे करते हैं। अब एक तो मैंने आपको तरीका बता दिया डेरिवेशन से करते हैं। डेरिवेशन यदि आपको नहीं आता है ये प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करने का, तो आप मुझे कमेंट करके बताएं कि सर इसका डेरिवेशन भी सिखा दीजिए, क्योंकि एक अलग ही इसका वीडियो बनाना पड़ेगा आपके लिए, जिससे आप प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करने के लिए डेरिवेशन भी सीख जाए। तो आप कमेंट करके यदि बताएंगे तो डेफिनेटली मैं इस पर एक इसी क्वेश्चन को लेकर के डेरिवेशन का एक वीडियो बता, बना करके बता दूंगा। लेकिन मैं क्या कह रहा हूं, जरा यहां ध्यान दो। हम यदि इसके एनर्जी, क्योंकि उसने एनर्जी लेवल वन की भी बात कर दी, एनर्जी लेवल कौन सा है, फर्स्ट एनर्जी लेवल। अब फर्स्ट एनर्जी लेवल के अंदर यदि हम प्रोबेबिलिटी की बात करते हैं तो नाइन परसेंट, ये याद रख लो आप, ये याद रख लो, नाइन परसेंट जीरो से लगा करके एल बाय फोर तक की प्रोबेबिलिटी होती है। सिमिलरली nine percent three L by four से एल तक की प्रोबेबिलिटी होती है। ये दो रीजन मैंने कर दिए। अब ये जो आपका एल बाय फोर से एल बाय टू वाला पार्ट है ये फोर्टी वन परसेंट होता है। सिमिलरली एल बाय टू से थ्री एल बाय फोर वाला जो पार्ट है वो फोर्टी वन परसेंट होता है। मतलब यदि टोटल कर ले हम यदि एल बाय फोर से थ्री एल बाय फोर का, तो ये एट्टी टू परसेंट पार्ट है, मतलब प्रोबेबिलिटी एट्टी टू परसेंट यहां है। कहां से, एल बाय फोर से थ्री एल बाय फोर का, मतलब आधा जो रीजन है इधर ट्वेंटी फाइव परसेंट और उधर ट्वेंटी फाइव परसेंट यदि हम कहें, जो बॉक्स के रीजन की बात कर रहा हूं मैं, बॉक्स का फिफ्टी परसेंट पार्ट जो है उसके अंदर एटीन परसेंट प्रोबेबिलिटी है और ये जो बीच वाला फिफ्टी परसेंट पार्ट है इसके अंदर एटी टू परसेंट प्रोबेबिलिटी होती है। ये मैं आपको ट्रिक बता रहा हूं, ठीक है। अब देखो यहां जो ऑप्शंस दिए हुए इन ऑप्शंस को देखो, वन बाय टू मतलब कितना हो सकता है, फिफ्टी परसेंट, ये फिफ्टी परसेंट दिया हुआ है। क्या आपका प्रोबेबिलिटी, क्योंकि आपके रीजन कितना है एल बाय फोर से three L by four, eighty two percent आना चाहिए आपकी प्रोबेबिलिटी। ए ऑप्शन नहीं हो सकता क्योंकि ये फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी कह रहा है। बी ऑप्शन, ये फिफ्टी परसेंट प्लस, अब ये वन बाय पाई वाली वैल्यू है, मैं इसका वैल्यू भी निकाल करके आपको नहीं बता रहा हूं कि कितनी वैल्यू है, मैं अभी जरूरत ही नहीं है हमको उसकी। फिफ्टी परसेंट प्लस और कुछ है, है ना, ऐसा कह सकते हैं कि और कुछ है। अब ये फिफ्टी परसेंट, तीसरा वाला देखो, तीसरा वाला ऑप्शन फिफ्टी परसेंट माइनस कुछ वैल्यू, आप फिफ्टी परसेंट में से कुछ वैल्यू माइनस यदि कर दोगे आप यदि, तो ये तो 82% नहीं होना है किसी भी हालत में, ये हो सकता है 50% प्लस 32 यदि हो जाए, अब है ही एक्चुअल में वो 32, ये इसमें से मान लो 32 आपने माइनस कर दिया तो ये तो बहुत कम बच जाएगा, इसलिए सी वाली वैल्यू भी नहीं है प्रोबेबिलिटी। डी वाली वैल्यू, डी वाली वैल्यू कितनी है आपकी, लगभग 60% की बात कर रहा है, कितना परसेंट, 60%। जो 60% भी आपकी प्रोबेबिलिटी नहीं है, आपकी प्रोबेबिलिटी तो कितनी है, 82% है। तो 1 बाई पाई प्लस 50% या 1 बाई टू यदि आप कहो उसको, तो ये कुल मिलाकर के आपका कितना हो जाएगा, 82%। सो करेक्ट आंसर क्या जाने वाला है आपका, बी वाला। ये एक ट्रिकी वे आपको बताया कि आप ये वन डे बॉक्स को वन फर्स्ट एनर्जी लेवल में इस तरह से 9%, 41%, 41% और 9% करके भी याद रख सकते हो कि इनकी इतनी इतनी प्रोबेबिलिटी होती है। अब पाई के रिस्पेक्ट से वो कितनी कितनी होती है वो हम डेरिवेशन के हिसाब से निकालते हैं, वो मैं यहां पर आपको नहीं बता रहा हूं। दूसरे क्वेश्चन पर आ गया मैं। दूसरा क्वेश्चन बायोइनऑर्गेनिक chemistry का आ गया। In photosynthetic system the redox metalloproteins involved in electron transfer are cytochrome, cytochrome BF complex and plastocyanin, तीनों उसने दे दिए हैं। The pathway of electron flow is, आप इलेक्ट्रॉन फ्लो का पाथवे पूछा हुआ है, एकदम फैक्चुअल क्वेश्चन है ये, कोई इसमें बड़ी बात नहीं है, यदि आपको आता है तो आप आसानी से बता दोगे, नहीं तो नहीं। तो मैं आपको डायरेक्ट इसका आंसर ही बता देता हूं, कोई इसमें बड़ी ज्यादा हमको एक्सप्लेनेशन वाली बात नहीं। यदि आपने ये आ, इलेक्ट्रॉन फ्लो सिस्टम पढ़ा हुआ है फोटोसिंथेटिक सिस्टम के अंदर तो आपको आसानी से पता होगा और आपको पता भी चल जाएगा। मैं आपको बता देता हूं कि मैंने ये सीक्वेंस में ही रखे हैं, क्या कि पहले साइटोक्रोम, साइटोक्रोम से इलेक्ट्रॉन साइटोक्रोम बीएफ कॉम्प्लेक्स के अंदर जाते हैं और साइटोक्रोम बीएफ कॉम्प्लेक्स से प्लास्टो, उसने भी एग्जाम में क्वेश्चन सिमिलर ही पूछा हुआ था, उसने सीक्वेंस में ही लिखे हुए थे, हमको सिर्फ उसको आंसर के फॉर्म में बताना था। तो कौन सा आंसर करेक्ट जाएगा आपका, सी वाला, साइटोक्रोम बी, साइटोक्रोम बी से बीएफ और प्लास्टोसाइनिन के अंदर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होते हैं। तो एकदम फैक्चुअल क्वेश्चन था, मैंने ये फैक्चुअल क्वेश्चन इसलिए ले लिया क्योंकि इंपॉर्टेंट है, कई साल 2012 में आया हुआ है ये क्वेश्चन, रिपीट हो सकता है एग्जाम के अंदर, तो याद रखना है। चलिए आते हैं हम अगला question, the total number of fine and hyper fine fine EPR lines, important question है। उसने जो एग्जाम्पल दिया हुआ है मैग्नीज का, इसको छोड़कर के दूसरा कोई एग्जाम्पल वो बना सकता है। हाइपर फाइन और फाइन लाइंस भी आपको बताना है। Expected for octahedral high spin complex है मैग्नीज का, है ना, आर रेस्पेक्टिवली। आई की वैल्यू भी आपको दी हुई है, यदि आपको फार्मूला पता है तो आप आई की वैल्यू रख करके आसानी से निकाल सकते हैं। मैं सॉल्व करके बताता हूं। फाइन लाइंस भी निकालना है और हाइपर फाइन लाइंस भी निकालना है, आपको दोनों निकाल करके बताना है। तो सॉल्व करते हैं।
मैं पहले आपको फाइन लाइंस बताता हूं। Fine lines is equal to, ध्यान देना, fine lines is equal to number of unpaired electrons. ये बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है। फाइन लाइंस कितनी आएगी? जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल होंगे। तो हाई स्पिन मैग्नीज का कॉम्प्लेक्स है तो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने आएंगे? 5 आएंगे। भाई इसमें से कौन सा ऑप्शन जा सकता है सही? ए तो गलत और डी भी गलत, बी और सी में से बन सकता है क्योंकि वहां फाइव फाइन लाइंस की वैल्यू आपको दी हुई है उसने 5 एंड 5, तो एक चीज 50-50 पर आ गए हम। अब फाइन लाइंस आपको पता चल गई, अब हाइपर फाइन लाइंस पर चले जाओ आप। अब हाइपर फाइन लाइंस हम कैसे निकालते हैं? हाइपर फाइन लाइंस निकालने का, हाइपर फाइन लाइंस निकालने का फॉर्मूला होता है हमारे पास। ईपीआर लाइंस के अंदर यदि हम ईपीआर, अ, स्पेक्ट्रोस्कोपी में हम देखते हैं तो ये एन, इसको मैं यदि एन कहूं, N number of unpaired electrons, N into two N I plus one वाला फार्मूला होता है हमारा, two N I plus one. N कितना है आपके पास? कैपिटल एन की बात कर रहा हूं मैं, 5 है एन की वैल्यू, तो मैं यहां पर 5 रख देता हूं, इंटू अब टू एन आई प्लस वन, ये एन क्या है? Small n, number of atoms है, नंबर ऑफ एटम्स लिख देता हूं, नंबर ऑफ एटम्स, तो कितने दिए हुए उसने नंबर ऑफ एटम्स? आपको मैग्नीज सिंगल दिया हुआ है, सिंगल, तो यहां पर n इज इक्वल टू ये वाला एन 1 हो गया, सो 2 इंटू 1 आई प्लस 1, आई क्या दिया हुआ है आपको? Five by two, five by two plus one, ये टू वन जा टू से टू कैंसिल आउट हो गया, फाइव प्लस वन सिक्स हो जाएगा, six into five, six into five that is equal to thirty. बताओ भाई कौन सा वाला आंसर करेक्ट जाना वाला है? सी वाला, 5 एंड 30। हाइपर फाइन लाइंस कितनी आ गई? 30। फाइन लाइंस कितनी आ रही है? 5 आ रही है। कैसे आ रही है वो दोनों मैंने बता दिया। फाइन लाइंस मतलब number of unpaired electron, hyper fine lines इस फॉर्मूले से निकालेंगे, एन मतलब unpaired electrons into two N I plus one करके। एन क्या है? स्मॉल एन की बात कर रहा हूं, नंबर ऑफ एटम, एटम्स आपको कितने दिए हुए हैं जिनकी वजह से स्प्लिटिंग आ रही है। अगले क्वेश्चन पर आ गया मैं फटाफट। अगला question, question number 4, character table दी हुई है आपको, किसके लिए दी हुई है? सी टू वी पॉइंट ग्रुप के लिए आपको एक कैरेक्टर टेबल दी हुई है। सिमिलर कैरेक्टर टेबल हर, हर C two V point group वाले मॉलिक्यूल के लिए आती है। If the initial and final states belong to A one and B one, initial और फाइनल स्टेट्स जो है वो ए वन और बी वन को बिलोंग कर रही है, irreducible representation respectively, the allowed electronic transition from A1 to B1 is, A1 से B1 जो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन है वो होता है कैसा, Z polarised, Y polarised, X polarised या एक्स जेड पोलराइज्ड। ये क्वेश्चन है। अब आंसर आपको निकालना है, चलो मैं निकाल करके बताता हूं। हम जब भी निकालते हैं आ, ये पोलराइज्ड वाला सिस्टम, तो हम जो भी आपको दो रिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशंस, इरिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशंस दी हुई है, मतलब A1 और B1 कितने दिए हुए हैं आपको, A1, A2, B1, B2, ये आपको चार दिए हुए हैं। चार में से आपको दो के लिए कहा हुआ है, A1 और B1 के लिए। तो हम A1 और B1 की ही बात करेंगे। A1 इंटू B1 का जो रिप्रेजेंटेशन निकल करके आएगा वो किस तरह का पोलराइज्ड है वो आपको बता देगा आंसर, है ना। यहां पर भी आप इसको भी आ, भर लो, यदि यदि भरना भरना चाहते हो वन लिख दो, इस पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, खाली जगह पर। तो तीन में तो आपको दिए हुए हैं, ये देखो A1 की वैल्यू Z दी हुई है, A2 की वैल्यू वन, B1 की वैल्यू X और B2 की वैल्यू क्या दी हुई है, Y दी हुई है। अब कौन सा रिप्रेजेंटेशन निकल करके आता है वो डिसाइड करेगा कि X पोलराइज्ड है, Y पोलराइज्ड है या Z पोलराइज्ड है। अरे X और Z वाला तो ऑप्शन बनना ही नहीं है कि किसी भी रिप्रेजेंटेशन के अंदर दोनों नहीं दिए हुए हैं, क्योंकि एक इरिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन जो है और दूसरे को यदि मल्टीप्लाई करोगे तो कोई भी एक ही निकल करके आना है, कौन सा निकल करके आता है चलो चेक करते हैं। देखो <clears throat> मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूं कि मान लीजिए आपको एक A1 दिया हुआ है और एक B1 दिया हुआ है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है हमको, और उसका A1 और B1 का प्रोडक्ट क्या निकल करके आएगा वो A1 की वैल्यूज क्या क्या है, A1 तो आपका जो है टोटली सिमेट्रिकल वाली है तो वन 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 ही है हमारे पास, वन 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 वन, ठीक है ना, ये आ गया multiplied by B one B one B one का लिए आपके पास क्या है वैल्यूज सारी की सारी one minus one one minus one, ठीक है ना, तो ये है one minus one one minus one, ये हो गई आपकी सारी वैल्यूज। A1 और B1 को मल्टीप्लाई करना है, तो ये A1 और ये B1 है, इनको मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या आएगा वन वन, ये माइनस वन, ये वन, ये माइनस वन आ गया। किसके जैसा दिखाई दे रहा है ये रिप्रेजेंटेशन, one minus one one minus one किसके जैसा दिखाई दे रहा है, वो तो B1 के जैसा दिखाई दे रहा है, और B1 के जैसा दिखाई दे रहा है तो B1 के साथ कौन से टाइप का पोलराइज्ड सिस्टम दिया हुआ है उसने, B1 के साथ एक्स पोलराइज्ड सिस्टम दिया हुआ है उसने, तो हमारा आंसर क्या बनेगा भाई, एक्स पोलराइज्ड। बताओ बात समझ गए? आसान भाषा में यहां जो आपको पोलराइज्ड सिस्टम दिए हुए हैं, यहां पर जो आपको ये एक्सिस लिख करके दिया हुआ है एक्स वाई या जेड एक्सिस, तो वो आपको यहां पर बताना है, ठीक है, वो निकाल करके बताना है कि कौन सा वाला आएगा रिप्रेजेंटेशन, तो वो आपको प्रोडक्ट निकाल करके देखना पड़ता है। ए वन और जो भी यहां पर दो दिए हुए रहेंगे उनका प्रोडक्ट निकालोगे, फिर वो किसके जैसा दिखाई दे रहा है उस तरह का पोलराइज्ड होगा, ठीक। चलो आगे बढ़ता हूं मैं।
अगले क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, the set of allowed electronic, uh, transitions among the following. ये जनरल इनऑर्गेनिक chemistry का क्वेश्चन है। यदि आपको मॉलिक्यूलर टर्म सिंबल्स आते हैं तो आप आसानी से बता पाओगे। हमको यहां पर सिलेक्शन रूल्स अप्लाई करना है। आपको फाइव टाइप के, आ, फाइव ट्रांजिशंस दिए हुए हैं कुल मिलाकर के। ये फोर सिग्मा से टू पाई, थ्री सिग्मा से थ्री पाई, वन डेल्टा से वन डेल्टा, टू पाई से टू पाई और थ्री डेल्टा, थ्री सिग्मा से थ्री डेल्टा वाला आपको ट्रांजिशन दिया हुआ है। पांच ट्रांजिशन दिए हुए हैं। चार ऑप्शन हमारे पास है कि कौन से अलाउड हैं। अलाउड ही पूछ रहा है ना, कहां है अलाउड ही पूछ रहा है, कौन से वाले अलाउड हैं। तो कोई से तीन अलाउड है क्योंकि सभी में तीन तीन ही ऑप्शन हमको मिले हुए हैं। कोई से तीन अलाउड है, पांच में से कोई अलाउड नहीं कौन से हैं वो हम पहचानेंगे। हम लगाते हैं इसमें क्या, सिलेक्शन रूल्स। और सिलेक्शन रूल के अकॉर्डिंग पहला वाला सिलेक्शन रूल क्या कहता है कि delta N should be zero, sorry delta S, N की जरूरत नहीं पड़ेगी ना हमको, एन की कहीं जरूरत नहीं है, एन बता ही नहीं रहा ना वो। Delta S should be zero. Delta S मतलब स्पिन, स्पिन चेंज नहीं होना चाहिए। अब यहां स्पिन मल्टीप्लिसिटी दी हुई है, स्पिन चेंज नहीं होगी तो स्पिन मल्टीप्लिसिटी भी चेंज नहीं होने वाली है। ये फोर से टू हो रहा है, स्पिन चेंज हो रही है, अलाउड नहीं है। ये हो सकता है, अभी हमको पता नहीं है ये, क्योंकि वन से वन है, हो सकता है स्पिन मल्टीप्लिसिटी चेंज नहीं हो रही है, स्पिन मल्टीप्लिसिटी चेंज नहीं हो रही। अब चार ऑप्शन बच गए, एक तो गया, पहला वाली बात समझ आ गई हमको। स्पिन से भी पता चल जाता है कि अलाउड है या नॉट अलाउड है। तो यदि डेल्टा एस जीरो से और कुछ भी है, या प्लस माइनस वन है या प्लस माइनस टू है, तो फिर अलाउड ट्रांजिशन नहीं है वो, तो जैसा ए के अंदर हुआ। अब दूसरा देखते हैं, दूसरा है L, delta L should be zero और प्लस माइनस वन। इसके अलावा मतलब जैसे हम एसपीडीएफ की बात करते हैं तो एस से पी में अलाउड ट्रांजिशन मानते हैं हम, पी से डी में अलाउड ट्रांजिशन मानते हैं। तो सिमिलरली यहां पर हम सिग्मा, पाई, डेल्टा और फाई में देखते हैं। तो पहला वाला, ओ, बी वाला ऑप्शन, पहला वाला तो हो ही गया खत्म ही, उसका तो कोई बात ही नहीं। बी वाला ऑप्शन देखो, सिग्मा से पाई प्लस वन का डिफरेंस है, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा। डेल्टा से डेल्टा जीरो, मतलब वन से वन में ही ट्रांजिशन हो रहा है, चलेगा। एल इज इक्वल टू वन से एल इज इक्वल टू वन में। ये अगेन पाई, ये टू है ना, L is equal to two, L is equal to two से एल इज इक्वल टू टू, ये वाला है एल इज इक्वल टू वन से एल इज इक्वल टू वन, चलेगा, ये भी कोई दिक्कत नहीं है।
ई वाला देखो, सिग्मा से डेल्टा, सिग्मा से डेल्टा मतलब जीरो से टू में, L is equal to zero से L is equal to two में ट्रांजिशन हो रहा है, जो कि प्लस टू टाइप का है, प्लस टू अलाउड में नहीं है, है ना, सिलेक्शन रूल अप्लाई नहीं हो पा रहा है यहां पर, तो तीन अलाउड बच चुके हैं आपके पास और तीन का ऑप्शन है आपका B C D, B C D is C option में दिया हुआ है, ठीक है। तो ये एक सिलेक्शन रूल का एक क्वेश्चन ले लिया मैंने। सिलेक्शन रूल, दो सिलेक्शन रूल हमारे यूज हुए हैं, स्पिन सिलेक्शन रूल और आपका ऑर्बिटल सिलेक्शन रूल यहां पर, ठीक है। सो दैट्स इट, आज के इस वीडियो लेक्चर के अंदर हमने ये फाइव कॉन्सेप्ट सीखे। If you are new to our channel, do subscribe our channel. Thank you.